हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टो अर्पेन पुटिक, तो कैसे हैं आप सभी? और आज हम आपको बता आने वाले हैं कुछ इस ट्राइप की धोती शलुवाय बनाना तो चलिए फ्रेंड्स करते हैं इसकी कटिंग करना स्टार्ड पहले देख लेते हैं मेजर्मेंट एंड फैबरिक कितना लेना है इसमें जो फैबरिक की यूज होगा यह हमने लिया है धाई मीटर लंबाई इसकी धाई मीटर की है और इसकी जो वेर्थ है वो है 43 इंच की और यह जर्मन सिल्क का फैबरिक है जो शाटन की अच्छी क्यूलिटी का फैबरिक आता है यह वही है और इस शलवार को बनाने के लिए आपको इसी टाइप का फैबरिक चाहिए पड़ेगा जिसका का यह दूए और इसमें हम यह वाली सुन्दर सी लैस यूज करेंगे और यह जो आपकी लैस रहेगी वह थोड़ी सी ऐसी होना चाहिए जो थोड़ी लूज हो जो आसानी से फोल्ड हो जाए ऐसी टाइट लैस होगी जो फोल्ड नहीं होगी तो फिर वह आपके दोदी के कावल पर अच्छ सीधा करेंगे सीधा करके और सिंगल करके लिए यहां से इसको फोल्ड करना है सिंगल फैब्रिक को फोल्ड करना है और यहां से एक बैल्ट की पट्टी निकालेंगे साड़े आट इंच पर माक करेंगे और यहां पर भी करेंगे और एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देंगे और इसी line की उपर से cutting कर देंगे अब साड़े 8 inch की पट्टी हमने केसे साप से निकाली है वो समझ लेजे यह जो पट्टी है यह belt की पट्टी है यह इसकी लंबाई है और यह इसकी चोड़ाई है तो लंबाई साड़े 8 कैसे रख ली वो समझ लेजे यहाँ पर 1,5 inch का नेफा फोल्ड होगा और अधेंच अंदर मार्जिन में जाएगा यहाँ से 1,5 inch अंदर मार्जिन का और फिर 1,5 inch फोल्ड करने का तो यह हो गया तो यहां से 2 inch fabric यूज हो जाएगा इसके बाद 6 inch का एट इंज हम लूजिंग एड कर रहा है यहां पर आप एट की जगा टैन भी कर सकते हैं अगर आपका साइज बड़ा है अगर यहां पर आपका 32 की जगा 42 या 40 होता है ना तो फिर आप यहां पर 10 इंज प्लस करेंगे तो यह हो जाएगा हमारा 40 इंज तो 40 जो है वो सिंगल मे पर मागर करना है और सबी कर देना है और सबी फॉरमूलय करके इस तरहांब करना है इसको फोल्ड करने की बाद अभ यह वाला जो किनारी है ना इस वाली किनारी पर जाएंगे इसको फैब्रिक को पकडेंगे और यहां से ऐसे लेकर आएंगे और इस तिरह से फोल्ड करेंगी इस तारा इंग इस तरह से आपको दोती शलवार जो हम कटिंग कर रहा है उसका भी छेप बना लेना है पहले हम यहां पर इसना से मॉल किरेंगे किनारी चली जाया रट करके हटा देना है इसके बाद यहाँ पर जो हमारा मोरी का साइज है वो लेंगे मोरी का साइज जो है हमारा 11 इंच का है तो वो यहाँ से आ जाएगा तो हम मार्क जो है वो 5 इंच पर ही करने वाले हैं इस तरह से ऐसे में यहाँ से ऐसे लेंगे अब पहले इसको check करेंगे हैं यहां से कितना आ रहा है यह change का तो यहां से भी change ले लेंगे और यहां से इसको हलका सा ऐसे round कर देंगे अब यहां से 1 इंज fold होने में fabric चला चाएगा तो एक इंज fabric fold करने के लिए रख लेंगे अब यहां से यह जो ऊपर वाली लाइन है ना यहां से हमें length लेनी है शलवार की तो length आपकी जितनी भी आप वो यहीं से रखनी है तो 6 इंच का belt ready आने वाला है और यहां पर आदेंच सिलाई में भी चला जाएगा तो आदेंच सिलाई का add कर लेते हैं तो कितना हो जाएगा तो यह मार्क हमारा fix mark रहेगा यहां इसे में cutting करनी है यहां पर हमने शर्वार की length लगा लिए शर्वार की length आपको हमेशा यहीं इसी वाली side से लगाना है जो किनारी वाली side रहेगे जिस side आफ फोल्ड करके लाएंगे जो straight fabric रहेगा और आपको length इस side नहीं लगानी है नहीं तो आप length आप यहां पर लगा लें तो length आपकी कम हो जाएगी ना अगर आपकी length 37 से जादा है जैसे अगर आपकी length मान लीज़े 40 inch है तो आप यहां पर 40 inch पर इंजी टैप को रखेंगे और यह वाला जो mark रहेगा वो आपका यहां पर आएगा नहीं तो आप लोग फिर बा आपके size के हिसाब से बताया था तो यहां पर हमने 5.5 पर इसकी length लगा दी है अब यहीं से हमें इंजी टैप को इतना ही छोड़ना है और crotch area का निशान लगाएंगे crotch area हम लगाने वाले हैं 14 पर तो आपको सभी size का crotch area कैसे लेना है कैसे निकालना है और आपको सभी size का crotch area निकालने हम दिक्कत आती है या length में दिक्कत आती है या आपको सभी types के bottom wear सीखना है तो आप हमारी classes भी join कर सकते हैं यह जो हम classes आपको देते हैं यह हम online देते हैं औ और एप आपको प्ले स्टॉर से डाउनलोड करना पड़ेगा और एप की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टॉर से भी कर सकते हैं और वाडम ब्यार जो कोर्स है उसकी प्राइस है 1499 रुपए और इसमें अभी डिसक तक आप दिन में रहें तब आप सीख पाएं आप अगर सभी साइस के बॉटम ब्यार सीखना चाहते हैं जैसे धोती हुई अफगानी सलवार हुई पैंट हुआ प्लाजो हुआ जितने भी टाइप्स के बॉटम ब्यार होते हैं वह हम आपको सारे सिखाने वाले हैं और सभी साइस के हिसाब से फैबर कितना यूज होगा यह भी हम उसी में आपको बताने वाले हैं और आपको क्लासर रिलीटेट कोई भी इनफोर्मेशन चाहिए तो यह जो मैंने कॉंटेक्ट कर सकते हैं तो यह वाला जो निशान है यहां पर क्रॉच एरिया आएगा तो यहां से हम कटिंग कटिंग का काम बाद में करेंगे पहले मार्किंग करते हैं तो यहां पर क्रॉच एरिया आगा है यह हमाई लेंट हो गई अब लेंट में हमें यहां पर सीधा मार्क करना है तो किस तरह से करेंगे यह वाला जो निशान है इस वाले निशान को देखते हुए पर तो यहीं से निशान लगाएंगे, यह देखिए कुछ इस तरह से, हो सकता है आपका ये वाला निशान इतना तिर्चह नहीं हो, अगर आपकी लेंद 40 इंच है या 39 है, तो आपका निशान यहां से भी आ सकता है और यहां से इस टाइप से भी आपकी लाइन जा सकती है, तो उसमे किनारी तो आपको हटाई देनी है, किनारी को नहीं लेना है, अब यहां से यह जो किनारी है, किनारी को कटिंग करके हटाएंगे, क्योंकि किनारी जो रहती है, सलवार को उचा उचकाती है, मोरी के पास से, यह इसकी कटिंग हो गई है, यहां से यह फोल्ड होगा, यह बढ तो यहां से सलाई कर देंगे और यहां से आद्हें से लाइन चला जायेगा तो यह85-6-4 चांच कहां से चारेंज यहां से लेके यहां तक तो आपको यहां से चारेंज फैब्रिक कटिंग करके हटा देना है क्यों हटाना है क्योंकि यह जो नौक वाला फैब्रिक होता है वो यहां पर ऐसे ऊपर उटके आता है पर हम चाह रहे हैं जो हमारा कावलव वो एकदम लटका हुआ है और यहाँ से ऐसे ऐसे दिखें ऐसे बाहर निकला हुआ नहीं दिखना चाहिए इसलिए हमने इस ट्राइप से इसको कटिंग कर दिया है अब कटिंग करने के बाद जो नीचे का पैटन था उसकी पूरी अब हमें क्या करना है अगर आपके साइज में बैल्ट का साइज बड़ा है मेरा साइज छोटा था तो एक ही पट्टी में मेरा बैल्ट आ गया है अगर आपका बैल्ट का साइज बड़ा है मान लिजे यहां से आपको इतना फैब्रिक और चाहिए तो यह जो फैब्रिक बचा और यहां से 1 इंच को दाउन करेंगे और यहां वाला जो निishan को यहां पर ऐसे cross में मिला देंगे अब इनी निशानों के उपर से cutting कर देंगे तो यह देखी friends perfect म्यानी की cutting हो चुकी है और यह जो म्यानी रहेगी यह जो हमने स्टिस्टि करेंगे स्टिशिंग करने के लिए सबसे पहले हमfa Gesetz रैडि करींगे अब यहां पर आपको साइशा सिलाइ लगानी में इस तरह से डेड़ इंच का यहां पर ढ़र सोड़ देना है यहांं से लेकी यहां तक यहां पर से लगाने मिरस के अब बखु आपको यहां पर नौढ़ाइब कर दिया है स्टाइक आसे मारजिन इसको सीधा कर देना है सीधा करने के बाद इसका नेफा फोल्ड कर देंगे राउंड राउंड में कैसे फोल्ड करना है यह जो हमने नेफा बनाया यहां से जो हूल रखा है यहां से इसको दो इंच फोल्ड कर देना है इस फैब्रिक को यहां से दो इंच जब हम इसको अब पोल्ड करकेवर दवल कर लेना है और यहाँ से इस साइड जाएंगे तो यहं गया और इस Onthu साइड का सेंटर्. अब इन दोनों को यहां पर आपस में मिला और मिलने के वाद के यहां पर एक कट लगाएंगे, यह हो जाएंगे दौनों हमारे साइड वाले कट, अब यह जो साइड वाले कट हैं, इन दौनों को यह से पकड़ेंगे और इस तरह से लेंगे, फ्रंट वाला पार्ट और यह बैक वाला पार्ट कि दौनों की सेंटर को आपस में मिला देंगे और इस तरह से रखेंगे और यहां से लेके यहां तक यह एक हिस्सर आएगा और यह दूसरा हिस्सर आएगा आगे वाला और पीछे वाला दोनों को यहां पर यहां से मिलाते हुए हम चेक करेंगे कि हमें प्लिट्स जो रहेंगे वो कितने इंच में चाहिए तो यहां से लेके यहां तक यह आ रहा है, पौने 10 इंच, इस साइड भी चेक करेंगे, यह कितना आ रहा है, तो यह भी पौने 10 इंच आ रहा है, तो पौने 10 इंच एक साइड से और पौने 10 इंच इस साइड से, यह देखें क्योंकि यहां से भी हमें बैक तक देखना है न, तो दौनों साइट का मिला की हो जाएगा हमारा साड़े 19 सिंच, कहां से कहां तक यहां से लेके यहां तक, एक साइट का जो हिस्सार आएगा वो साड़े 19 सिंच का रहेगा, और ऐसे ही साड़े 19 सिंच का इस साइड वाला रहेगा, अब बेल्ट हमारा रैडी हो चुका है, इस यहां से एक सिलाई लगा देंगे इसके बाद यह जुम्होरी वाला पार्ट है इसको लेना है और इसको भी हम यहां से एक और यह दो पल्टी में नॉर्मली फोल्ड कर देंगे यहां से हमने इसमें सिलाई लगा दी और यहां नीचे साइड से हमने इसको फोल्ड भी कर दिया तो यह वाला जो पार्ट है यह तैयार हो गया है अब इसको हमें यहां पर अलग कर लेना है एक एक पार्ट लेना है और एक पार्ट को अलग कर देना है अब यह जो पार्ट है इसमें हमें यहाँ पर ऐसे प्लिट्स बनानी है और इस साइड़ वाले पार्ट में भी प्लिट्स बनानी है और यहाँ पर इस तरह से काउल बन जाएगा पहले एक बार मैं फिर से फोल्ड करती हूँ और आपको समझा देती हूँ ताकि आप लोगों confusion ना हो अब ये वाला जो हिस्सा है ये तो नीचे पैर वाली साइट का है फिटिंग वाली साइट का और ये वाला जो हिस्सा है इसमें प्लिट्स बनना है प्लिट्स कैसे बनाएंगे ये वाला जो पार्ट राएगा एक साइट की प्लिट्स इस वाले पार्ट से बनेंगी और एक साइट की प्लिट्स इस वाले पार्ट से बनेंगी और ये वाले जो सिलाई वाला हिस्सा है यहां से जो हमने कटिंग किया था ये वाला जो हिस्सा है यह हमारा यहां पर आएगा side में यहां से लेकर यहां तक कि जो हम plits बनाने वाले हैं वो किस size की बनाएंगे वो हम बनाएंगे इस बाले size की यहां से लेकर यहां तक कि यह size हमारा कितना निकला था यह निकला था 1.5-19 inch अब हमी measurement dummy ले लिनी है डमी पर क्या करना है यह जो कमर वाला हिस्सा है यहां से चार इंच पर मार्क करना है यहां सेंटर से भी चार इंच पर मार्क कर लेंगे यह चार इंच पर मार्क कर दिया यह जो है न दिये देखी यह इसका सेंटर है यहाँ पर इसका center है और ऐसा ही center हम back side भी देखेंगे कहाँ पर है यहाँ पर यहाँ पर भी हम 4 inch पर ही mark कर देंगे हमने mark कर दिया अब इसके बाद यहाँ से यह जो center line है यहाँ से इंची tap को रखना है और इस तरह से इसको measure करेंगे तो यहां से लिके यहां तक यह कितना आ रहा है 11,9 inch का तो कितना कम है यह देखे इंची साडे 16 से 1 और 2 3 तीन inch कम आ रहा है तो 3 inch कम है तो 3 का आद़ा करेंगे तो हो जाएगा 15 तो 15 तो 15 यहाँ पर और 15 यहाँ पर extra ले रेंगे अब हम यहां से start करेंगे measure करना यह जो हमने mark किया ना इसी के उपड़ से करना है और यहां तक कितना इंच आ रहा है 11.19 इंच तो अभी यह एक दम fix है तो यहीं पर हम इसको attach करना है तो आपको इस तरह से यह जो हमने mark किया था ना 19.5 इंच पर यहां से start करना है और यहां से इस तरह से यह जो देखिए charge पर माग किया था इसको touch करते हुए ही चलेंगे यहां से ऐसे touch करते हुए और जो center की slide थी वो slide वाला part यह आ गया है यह side वाली slide पर side वाली slide आ गया है और यहां से चलेंगे यह देखिए यह जो निशान है यह आ गया और इतना सिलाई margin हो जाएगा तो यहां पर परफेक्ट इस तरह से आपको plates बनाने है ठीके और नीजे का काउल देखिए आप side का जो काउल रहेगा वो इस तरह से रहेगा side का काउल ऐसे बनना चाहिए और इसी काउल की उपर हमको ऐसा अटाच करनी है अब आप लोग सोच रहे होंगे plates को किस तरह से बनाना है तो मैं वो भी आपको बता देती हूँ तो अब यह वाला जो निशान है यहां से लिगे plates बनाएंगे अपन कहां तक यह इस वाले निशान तक कैसे बनाएंगे इसको यहां पर सीधा front side से रखना है और यह जो हमारा fabric है fabric कुछ इस type कराएगा मोरी वाला part नीचे side है और यह side वाला part है जो side में आएगा वो तो यह side वाला जो part है इसको आपको पहले यहां से ऐसे open करना है और यह जो side वाली सिलाई है यहां पर ऐसे इस तरह से टक कर देना है फिर आप यह वाला part है यहां से लेके जाएंगे और यह corner पर आजाएंगे corner को यहां पर यह जो हमने बेल्ट के size का निशान लगाए यहां पर यहां पर टक करेंगे आदेन सिलाई margin हमने बाहर छोड़ दिया है ठीक है क्योंकि सिलाई में जला जाएगा इतना तो यह देखे यहां पर इस तरह से आपको टक कर देना है अब हम जलेंगे पीछे side अब यह वाला जो part है इसको लेना है और इसके corner पर आना है और यहां पर भी आदेन सिलाई margin बाहर रखना है और यह जो निशान है यह वाला निशान यहां पर इस वाले fabric को इस तरह से ऐसे टक करेंगे कर दिया अब हम इसमें plits बनाएंगे अब यह वाला जो fabric ना इसकी plits यहां से लेके यहां तक बनानी है अब यह वाला जो fabric है इसकी plits यहां से लेके यहां तक बनानी है किस type से बनाएंगे वो देखेंगे यह fabric है यहां से इसकी plits का जो size रहेगा वो आपके belt के according रहेगा हींसे लेनी हैं आपको यहां पर हमने और यह पर यह। बना दी सथा से पिन लगा दी सजो कि वह इतनी को भी वनाएंग 201305 प्लिट्स बनाते जाएंगे, और लास्ट लास्ट में आपका प्लिट का साइस थोड़ा सा एड़ेस्ट करना पड़ सकता है, आपको हो सकता है थोड़ा बड़ा रखना पड़े, हो सकता है आपको थोड़ा छोटा रखना पड़े, तो आप अपने साइस के अकॉर्डिंग च डारेक्शन हम इस साइड करेंगे पहले हमने इस साइड किया अब हम इस साइड करेंगे अब सेकंड वाली साइड की प्लिट्स का डारेक्शन इन वाली प्लिट्स की साइड करेंगे और वही साइज सेम रखना है ये देखे, सारी प्लिट्स सेट हो चुकी है, अब इसको हम इस तरह से रखना है और इसके काउल को सेट करना है, तो ये तो फस्ट वाली प्लिट का काउल रहेगा फिर ये सेकेंड वाली का, ऐसे आपको खुद को ही बनाना पड़ेगा इसको तो अब काउल सेट हो गया, तो ये जो प्लिट्स हमने बनाई है, इसी काउल की उपर हमको लैस भी attach करने ही है तो ये रही हमाई लैस, अब इसको हम यहाँ पर attach करेंगे करेंगे इसको भी हम पिंट की help से attach करने वाले हैं यह देखिए यहाँ पर इस तरह से हम सिंगल करके पकड़ेंगे इसको और यहाँ से थोड़े थोड़े दूर पर पिंस लगाकर इसको अटेच करेंगे यहां से यह जो प्लेट पन रही है ना इसी के उपर से लैस को अटेच करना है और इसको iking ठोड़ा इसलिह रखाए तना कि कOWL में राउन में अगर थोड़ी चोड़ी हो जाती है तो यहां से एड्जेस्ट हो जाए तो देखिए इस तरह से हमने less इसको छोड़ देना है मतलब यहां से एकgt में लैस को छोड़ देना है मतलब यहां-से एक प्रिट में tell एक करेंगे चोड़ेंगे तो ढर्णे पर और यहां पर कर देंगे हमें इसारह से हमें परक्ति करनी है इस तरह से एक एक प्लीट चोड़ कर लेस को अटेच करते जाना है और यह वाली छोड़ के यहाँ पर लेस को अटेच करें यह थोड़ी से लैस आपको एक्ष्ट्र आहीं रखनी है ता कि आपको बाद में अगर चोटी से काउल को फिर से सैट करेंगे और फिर लेस को एनसे गोमाएंगे इसतरह से कर देंगे तो देखे इस सबस्क्रासिया राउंड को अब शुथज कुर दिया ने और क्साइट से अब इन pins को हटाएंगे जो हमने attach की थी hand stitch थो हमने इसमें पहले ही लगा दी थी तो plate तो यहाँ से निकलेंगी नहीं यहीं पर रहेंगी बस यह pins को हमें हटा देना है और पूरे घेर को इसमें से अलग करेंगे इस तरह से हमने इसमें लैस को tuck किया है अब हमें यहां से इसको ऐसे सिंगल करना है पिंस को आप तुरंट-तुरंट अटाते जाना ऐसे तुरंट इसको अटाया और यहां से स्टार्ट करेंगे और यहां से सिलाई लगाते जाएंगे और राउंड इनमें पूरे में सिलाई लगा देंगे इसी तरह से हम महोरी पर भी लैस अटाच करेंगे सारी ही लैसे पर हमने सिलाई लगा दी है और लैस दौनों ही पार्ट में हमने अटाच कर दी है जैसे हमने इस पार्ट को रेडी किया है इस वाले पार्ट को भी रेडी कर लिया है इसके उपर रखेंगे, दूसरे वाले पार्ट को यहां से लेके यहां तक, तिलाई लगाकर इसको अटाच कर देंगे और इस वाली साइड से भी अटाच कर देंगे, यहीं तक, कहां तक, जहां तक हमने कट लगाया है तो इस तरह से कर सकते हैं और अगर आपको म्यानी लगाना है तो म्यानी को यहाँ पर लेना है और यहाँ पर रख देना है और यहाँ पर इसको अटैच करेंगे और इस वाली म्यानी को इस साइड भी म्यानी को अटैच कर दिया है अब इसको मैं यहाँ से इस तरह से दौनों म यतनि महरी पर निशान लगाना है और यहां से लेबने के और तक यहां से लेकर नीचे तक je अब शीचा और इसकी फिटिंग करदेंगे कर देगी पह से खालत करने के बारेनगे यहां से प्रंट को एक किसी बात करेंगे शुक्याणी अब में भी रह लेंगे यह जो backside का cut है is in a vi liter oil punya यहां पर दौनों को मिला दिया अभ यह सीधा है और यह वाल saiba यह गोल मलाओं इस तरह के रखेंगे इसके ऊपर और यहांसे करके धीर दीर करकिं़ कू पूरा अंदर कर देंगे अँदर कर देंगे अब हम इसमेंS करना है और यहां पर बूट की सिलाई लगा देना है राउंड में बैल्ट अटेज होने के साथ ही पूरी शलवार रेडी हो चोगी है तो देखिए कुछ इस टाइब की लग रही है और वेर करके तो मैंने आपको स्टाइडिंग में भी दिखा दिया था तो आप कमेंट करके कि बताइजे कि आपको यहां कैसे लग रहे है और अगर आप सारी चीजें देडेल में सीखना जाएं जैसे कि म्यानी को कैसे टैज करना है कैसे लगाना एक साइज में क्या चेंज करना है आप ह्लासेज कर सकते हैं लिए आप पुटिक आपको देंग को लेंग वीडियो में जब तक लिए आप बाई